इस वीडियो में हम जानेंगे इस्पिनिंग टॉप केंडल के बारे में जब बाजार में लंबी गिरावट के बाद बायर्स की एंट्री होती है या फिर लंबी तेजी के बाद सेलर की एंट्री होती है तब इस्पिनिंग टॉप केंडल बनती है Spinning Top Candle की Body बहुत छोटी होती है तथा Head और Tail बराबर बराबर होते है यह एक ऐसी Candle होती है जिसके बाजार में और रिश्चिता को प्रकट करती है इस Candle के बनने का मतलब यह होता है कि Market उपर या निचे किसी भी Side जा सकता है